तो हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग। तो इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने लिए एक twitter account create कर सकते हैं, यानी कि Twitter की आईडी बना सकते हैं। और अगर आप एक यूट्यूब चैनल के लिए twitter account बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो को खास करके देखो। इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि मैंने कैसे एक Official twitter account बनाया अपने यूट्यूब चैनल के लिए। तो शायद ये वीडियो आपके लिए और भी ज्यादा इंफॉर्मेटिव हो सकती है। तो अगर आपको Twitter की एक आईडी बनानी है तो इस वीडियो को देखते रहो, लास्ट तक देखना, अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने फोन में Twitter एप्लीकेशन इंस्टॉल करना होगा। तो यहाँ पर अभी होम स्क्रीन पे आने के बाद आपको आ जाना है प्ले स्टोर पे। प्ले स्टोर पे यहाँ पर आपको सर्च करना है Twitter और उसके बाद यहाँ पर आ जाएगा Twitter। तो Twitter को बस इंस्टॉल करो, थोड़ा सा टाइम लगेगा। अभी मेरा इंटरनेट फास्ट है तो तुरंत इंस्टॉल हो जा रहा है। तो जैसे ही Twitter एप्लीकेशन इंस्टॉल होता है आपको इसे ओपन करना है। तो यहाँ पर मैंने Twitter एप्लीकेशन को ओपन कर लिया है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर कुछ ऐसा इंटरफेस मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, create account के ऊपर टैप करना है, क्योंकि हमको Twitter का एक account बनाना है। तो अब यहाँ पर अगर आप ऊपर के साइड में देखते हो तो ऊपर में लिखा हुआ भी है create your account और नीचे में कुछ बॉक्सेस हैं जिसे आपको फिल करके नेक्स्ट करना होगा। तो ऊपर में दिया हुआ है नेम, तो आपको क्या करना है, अपना नेम डालना है। तो यहाँ पर मैंने अपना नेम डाल लिया है और उसके बाद आपको मिल जाएगा mobile number, mobile number और ईमेल एड्रेस भी है। तो आप चाहो तो ईमेल एड्रेस भी डाल सकते हो या फिर mobile number डाल सकते हो। तो मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा आप mobile number डालो, ये ज्यादा अच्छा रहेगा। तो अभी मैंने अपना mobile number भी डाल दिया है। फिर उसके बाद आपको नीचे में मिल जाएगा एक और बॉक्स जहां पर लिखा है डेट ऑफ बर्थ, तो आपको अपना जन्मदिन डालना होगा। तो यहाँ पर अभी मैं जन्मदिन अपना डाल लेता हूँ। तो जैसे ये तीनों बॉक्स आप फिल करते हो उसके बाद आपको नेक्स्ट करना है। अब जैसे ही नेक्स्ट करोगे उसके बाद कुछ ऐसा यहाँ पर और भी इंटरफेस आएगा। तो आपको बस आगे नेक्स्ट करते जाना है। उसके बाद साइन अप का आएगा तो फिर से यहाँ पर आप साइन अप कर देना। और फिर यहाँ पर बोल रहा है वेरीफाई फोन, यानी कि आपके नंबर पे एक ओटीपी भेजा जाएगा, मैसेज के जरिए कुछ कोड भेजा जाएगा दो चार अंक का। उस कोड को यहाँ पर एंटर करके आपको वेरीफाई करना है अपने mobile number को। तो यहाँ पर बोल रहा है वेटिंग फॉर एसएमएस, तो आपके फोन में एक ओटीपी आ जाएगा। देखो जैसे कि यहाँ पर अभी ओटीपी आएगा मेरे फोन में। और याद रखना कि आपको उसी mobile number को डालना है जो आपके फोन में अभी लगा हुआ है। तो यहाँ पर मेरे फोन में ओटीपी आया, ओटीपी को मैंने एंटर कर दिया इस जगह पे। और उसके बाद आप जैसे ही नेक्स्ट करोगे यहाँ पर आएगा नीड अ पासवर्ड, यानी कि आपको एक पासवर्ड create कर। तो यहाँ पर बहुत लोगों को अच्छे से पासवर्ड बनाना नहीं आता, यानी कि वो एकदम सिंपल पासवर्ड बनाते हैं, one two three four five six ऐसे करके डाल देते हैं, जो कि मतलब नहीं बन पाता। तो आपको अपना थोड़ा ऐसा डिफिकल्ट टाइप का पासवर्ड बनाना है, थोड़ा हार्ड बनाना है। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर आप अपना नेम डालिए, उसके बाद अपना डेट ऑफ बर्थ डाल दो जो दो हज़ार चार, दो हज़ार पाँच जो भी है, और थोड़ा सा mobile number भी डाल दो, उसमें कुछ नंबर डाल दो। ऐसे करके आपको अपना पासवर्ड बनाना है, मतलब नंबर और टेक्स्ट ये दोनों होना चाहिए। फिर उसके बाद आपको सिंपली करना है नेक्स्ट। अब जैसे नेक्स्ट पे क्लिक करोगे यहाँ पर कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पर बोलेगा कि आप अपना एक यूजर नेम बनाइए, यानी कि twitter account में यूजर नेम की जरूरत होती है। जब भी आप किसी बंदे को सर्च करते हो, किसी भी आदमी को सर्च करोगे तो उसका यूजर नेम के जरिए ही मतलब उसका account आता है। तो यहाँ पर अभी आप जो भी यूजर नेम डालने वाले हो उसी के जरिए ही आपको भी लोग सर्च करेंगे। इसी को आपको बताना होगा कि ये मेरा twitter account का यूजर नेम है।
इसके के जरिए मुझे सर्च करो, तो इसी के जरिए वो सर्च करेगा। और आपको मैं बताता हूँ ये जो यूजर नेम होता है ये बाद में चेंज नहीं होता, तो आप एक बार सोच लो जैसा बनाना चाहते हो अच्छे से बना लो। और यहाँ पर आप जो यूजर नेम बनाते हो वो हर एक आदमी का अलग अलग होता है, यानी कि आपका अलग रहेगा, मेरा यूजर नेम अलग रहेगा, तभी लोग सर्च कर पाएंगे। और उसके बाद ये भी है कि यूजर नेम सरल होना चाहिए, सिंपल होना चाहिए, और आप कुछ भी यूजर नेम नहीं बना सकते। जैसे कि मैं यहाँ पर मान लो सिर्फ अपना राजा नाम लिख देता हूँ, तो फिर वैसे में यूजर नेम नहीं बन पाएगा, मतलब पहले से ही किसी ने बना रखा है तो हम उसको दोबारा नहीं बना सकते। और अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो नीचे में जो यूजर नेम मिल रहा है आप उसी को सेलेक्ट करो और उसी यूजर नेम से अपना account बना लो। तो अभी आप जैसे यूजर नेम सेलेक्ट कर लेते हो फिर आपको नेक्स्ट के ऊपर टैप करना है, फिर यहाँ पर आपको not now पे क्लिक करना है और उसके बाद लैंग्वेज सेलेक्ट करने का तो आप यहाँ पर इंग्लिश सेलेक्ट करो और यहाँ पर आ जाएगा कि Twitter पूछेगा कि आप किस किस चीज़ में दिलचस्पी रखते हो, तो मैं यहाँ पर गेमिंग सेलेक्ट कर लेता हूँ। और यहाँ पर आपको तीन सेलेक्ट करने के लिए बोल रहा है, चलो कुछ भी कर लो, इसे कोई फर्क नहीं पड़ता। और आप जो भी mobile number वगैरह डाले हो सभी बाद में चेंज कर सकते हो सिवाय यूजर नेम के। और अभी आपको नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाना है। यहाँ पर बोल रहा है फॉलो करो एक किसी account को, तो यहाँ पर मैं गूगल को फॉलो कर लेता हूँ। किसी को भी आपको फर्स्ट टाइम में फॉलो करना रहता है। अब यहाँ पर देखो Twitter का जो होम पेज होता है यहाँ पर आ गया। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हो अपना जो twitter account है फाइनली पूरा create हो गया। अगर आपको प्रोफाइल फोटो वगैरह डालना है, कवर इमेज डालना है, बायो डालना है, ये सभी चेंज करना है तो यहाँ पर प्रोफाइल के आइकन के ऊपर टैप करना, यहाँ पर आ जाएगा ये सभी प्रोफाइल सेटअप करने का ऑप्शन। तो आप इनमें यहाँ पर एडिट प्रोफाइल वगैरह में जाना, सेटअप में जाना और उसके बाद यहाँ पर बायो वगैरह हर एक चीज़ एंटर करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो वैसे करके अपना प्रोफाइल जो है आप एडिट करना, सेट करना। तो चलो अभी आपको मैं बताता हूँ, अगर आप थोड़ा प्रोफेशनल टाइप का account बनाना चाहते हो, यूट्यूब के लिए account बनाना चाहते हो, तो यहाँ पर अभी आप मैं सर्च में अपना जो यूजर नेम है वो सर्च करता हूँ। मतलब इस चैनल के लिए मैंने जो twitter account बनाया है वो आपको सर्च करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर देखो C P G Y T official करके मैंने अपना एक यूजर नेम बनाया है। तो आपको भी थोड़ा ऐसा ही यूनिक टाइप का ऑफिशियली अपने चैनल के नाम से ही अपना यूजर नेम बनाना है। अभी मैं आपको अपना account ओपन करके भी दिखाता हूँ। यहाँ पर देखो this is a official account of centre point gamer on YouTube, ऐसे करके मैंने लिख दिया है, मतलब किसी को ना लगे कि ये फेक है। और यहाँ पर देखो चैनल का लोगो भी है और यूट्यूब में मैंने जो बैनर डाला था चैनल का वो यहाँ पर भी मैंने कवर इमेज में डाल दिया। तो आप भी ऐसा करना, थोड़ा अच्छा लगेगा, ऑफिशियल लगेगा। और लोकेशन डालना और नीचे में अपना जो चैनल का लिंक होता है वो आपको डालना जरूरी है, तो आप वो डालो। और उसके बाद तो फॉलो अनफॉलो ये सब आपकी मर्जी। तो ऐसा ही आपको यूट्यूब चैनल के लिए थोड़ा सा ऑफिशियल टाइप का twitter account create करना है। सो बाय बाय गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।